Ram Ram. आज हम तुम लोगों को एक चीज़ बताने जा रहे हैं कि तुम लोग अपनी लाइफ को थोड़ा सा अपनी तरफ से सीरियस लेना चालू करो यार। मतलब तुम हर चीज़ पे किसी दूसरे पे के ऊपर कैसे डिपेंड रह सकते हो, हमें समझ में नहीं आता है। हम ये डिपेंड जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी है वो उसको ख़त्म करना चाहते हैं। अब इसके लिए हम तुम्हें क्या समझा रहे हैं उसके ऊपर ज़रा समझना। तुम्हें क्या दिक्कत है? तुम्हें दिक्कत यह है कि तुम्हारी अगर अभी नौकरी नहीं लगी, तुम्हारी उम्र 25, 26, 27 हो गई, तुम्हारी नौकरी नहीं लगी, तो तुम्हें ये प्रॉब्लम नहीं है कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही है। नौकरी किसी की नहीं लगती तो उसको ये प्रॉब्लम नहीं है कि उसको इंडिविजुअल को क्या प्रॉब्लम हो रही है, नहीं, उसको ये प्रॉब्लम है कि जहां हम रहते हैं आसपास के लोग हमसे क्या कहेंगे कि भैया इतना बुढ़ा गए हो तुम, कुछ कमा नहीं रहे हो, ठीक है। पहली चीज़ तो ये है, ठीक है। अभी हम बताएंगे इन सबका क्यों तुम्हें निकालना है अपनी लाइफ से। दूसरा है ब्याह, शादी, कि भैया इतनी उम्र हो गई शादी कर क्यों नहीं रहे हो, कोई प्रॉब्लम है क्या शरीर में, कोई दिक्कत है क्या, कोई प-, परेशानी है क्या, नौकरी क्यों नहीं लग रही इसीलिए शादी नहीं हो रही क्या। ये दो ऐसे टॉपिक हैं जिनके ऊपर हमारे यहाँ के भाई, भाई लोग इतना परेशान रहते हैं कि हमें पता, मतलब क्या ही बताएं। हर आदमी सिर्फ इसलिए मर रहा है कि नौकरी अच्छी हो जाएगी तो शादी बढ़िया हो जाएगी, और शादी तभी होगी जब नौकरी होगी। ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं एक तरीके से, ठीक है। अब हम बात करते हैं नौकरी के लिए। देखो क्या होता है, हर एक की लाइफ अपने हिसाब से चलती है। अब ये कहना बंद करना पड़ेगा कि भैया परिस्थिति के हिसाब से कुछ नहीं होता है, टाइम सबके पास होता है। टाइम सबके पास होता है, लेकिन कुछ सिचुएशन कुछ लोगों के पास ऐसी फंस जाती हैं, कुछ सिचुएशन जहां पे वो चाह के भी कुछ नहीं कर सकता है। जहां पे हमने देखा है लोगों को मरते हुए ऐसी सिचुएशन में कि वो चाह के भी, वो तड़प रहा है कि उस एरिया से निकलना चाहता है, उस जोन से निकलना चाहता है, बट नहीं निकल पाता है। तो अगर तुम किसी को देख रहे हो कि किसी ने 21 साल की उम्र में नौकरी ले ली, तुम्हारी उम्र 27 हो गई, तुम नहीं, जरूरी नहीं है दोनों की जर्नी सेम हो, जरूरी नहीं है दोनों का रास्ता सेम हो। उसके पास चीज़ें, फैसिलिटी अच्छी थी, चीज़ें सब प्रोवाइड हो गई, तुम्हें खुद से चीज़ें करनी पड़ी, बीच में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो आ गई। किसी की मत सुना करो यार, नौकरी को लेके किसी की मत सुना करो। अगर तुम्हें लग रहा है कि चीज़ें हो सकती हैं, गो फॉर it, किसी की सुनने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि तुम 22 साल में करोड़पति बनो, 32 में बन जाना, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। सबको जाना एक दिन चार ही कंधे पे है, तो तुम अपनी लाइफ को थोड़ा सा स्लो लेके चलो। मतलब थोड़ा सा स्लो का मतलब ये नहीं कि तैयारी 10 साल करते रहो, नहीं, स्लो लेने का मतलब ये है कि टेंशन मत लो, तैयारी मेहनत जम के करो, नहीं हो रहा कोई बात नहीं, अगली बार हो जाएगा, ठीक है। बट ये ध्यान रखो कि अगर तो उनको पहले मिल गई, तुम्हें देर में मिल गई, इसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। दूसरा है शादी। शादियां तो क्या कहें, आजकल तुम देखते हो हर शादी बर्बाद है। उसका रीज़न पता है क्या है कि शादी सिर्फ हो रही है आपकी नौकरी पे, आपकी ज़मीन पे, आपके पैसे पे, किसी की पर्सनालिटी पे शादी नहीं हो रही है। अगर सामने वाला बंदा किसी भी कुछ भी करता हो, कितना भी गलीच हो, कितना भी गिरा पड़ा हो, लेकिन उसकी शादी हो जाएगी अगर उसका फैमिली बैकग्राउंड बढ़िया है, उसके पास पैसा है, खुद थोड़ी बहुत खेती है। तो तुम लोग इस चीज़ से बिल्कुल बेफिक्र रहा करो कि जिनके पास पैसा है उनके पास शादी हो रही है। यकीन मानो हम तो ट्रेनिंग देते हैं, ठीक है, यकीन मानो हम ट्रेनिंग देते हैं, हमें पता है किसके घर में कितनी क्या कलह मची पड़ी है, जो बहुत पैसे वाले जिनको तुम देखते हो। तो तुम बहुत स्लो चलो आराम से। अगर तुम्हें लग रहा है कि चीज़ें हमारी हो सकती हैं बट टाइम लग रहा है, ले लो टाइम, ठीक है।
टाइम वेस्ट नहीं करना है यहाँ पे। एक चीज़ ये समझ लो, टाइम हम बर्बाद नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे ये कह रहे हैं टाइम लग रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा कुछ उसमें सोचने की बात नहीं है। और अगर तुम हैं, हम एक राय दें तो हम ये कहेंगे कि इसके बारे में मत सोचो, सबसे पहले अपनी जेब मजबूत करने के बारे में सोचो। सबसे पहले तुम नौकरी लग रही है नहीं लग रही वो तो बात की बात है, अपना बैंक बैलेंस मजबूत करो। हमेशा काम करो जिससे तुम्हारा बैंक बैलेंस मजबूत हो, क्योंकि यार हम सच बता रहे हैं, चाहे शादी कुछ भी दुनिया की कोई भी एक्टिविटी हो, दुनिया का कोई भी रिलेशन हो, बिना पैसे के किसी भी क्षेत्र में तुम सर्वाइव नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ज़्यादा स्ट्रेस अपन को लेना नहीं है, चीज़ें जैसी चल रही हैं वैसी चलती रहेंगी। जिसको आना होगा welcome है, नहीं, नहीं आना होगा Ram Ram है, ठीक है। Ram Ram, जय हिंद।